तो बच्चो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास लेवन की जो हिंदी की बुक है अंतरा उसमें चेप्टर दिया है जिसके नाम है उसकी मा ठीक है तो जो कि पांडे बेचन सर्मा ओगरी जी के द्वारा लिखी गई है तो इस चेप्टर का हम सारांस जानने वाले है हैं तो सबसे पहले हम इस कहानी का उद्दे से जानने यह कहानी जो है वह किस चीज पर बेस है यान کہ कि जानेंगे क्या तो देखे इस कहानी में देश की बुरी एववस्ता से चिंतित यूवापीडी के विद्रो ko एक नए रूप में प्रस्तुत किया गया है यानि कि इस कह रिषासन तंत्र को दोसी मानती है और उसे उखाड़ फइकना चाहती है और जो नए नाई पीडि we deerow के स्वर्ख के लिए राजसत्ता का विद्रोध में खड़ी है वहीं पुरवर्ति वुद्धी जीवी समाज अपनी सुविदा के लिए राजसत्ता के तल्वेश चाटने को त्यार है यानि कि जो लोग पढ़े लिखे हैं वो राजसत्ता के तल्वेश चाटने के लिए त्यार है लेकिन जो हमारी यूबा पीडियों से काड़ फिक ना चाहती है ठीक है इन दोने के बीच में हैं एक मायान की भारत मा जो अनेकों अनेक प्रयासों से के वाबजूद व्योस्ता की चक्किस से अपने बेटों को नहीं बचा सकी इस कहानी में ममतामई मा का सरजीब और में चित्रंड किया गया है अब उसको इक बार क पिर से करता हूँ अंडरलानी ताकि एक ही अगर कि लिए कुछ यह वकों के द्वारा दिये गए वलिदान का मारमी इस पर मारमी तरीकिस आ पिस्टेंड किया है एक दिन दूबार के समय लेखक कुछ पढ़ने के विचाचते पुस्टका ले जाता है तभी सहर के पुलिस सुप्रेटेंट उसे मिलने आते हैं पुलिस सुप्र की मृत्री हो चुकी है लाल कॉलेज में पढ़ता है और अपनी बूड़ी मां के साथ दो मंजिली मकान में रहता है उनका खर्च लेखक के पास रखी उसकी पिता की जमापूंजी से चलता है पुलिस सुप्रेटेंट लेखक को लाल से साब्धान रहने को कहकर चला गया यानि कि एक लेकक वहने की जो एक दिन पुस्टकारे जाता है और पुस्तिकाले के लिए जब फुस्तक पढ़ने बारता है तो वैसे वहां के जिखक्ता है पुस्वाद के लाल को जानती एकनों बताता वहला he आपको और कहता है जो सुप्रेटेंट होता है वो कहता है कि इस लाल से साबना रहना यह अच्छा आदमी नहीं है ठीक है फिर यहां पर बताएगा कि लेकक लाल की मा को बताता है कि वह लाल को समझा दे कि लाल करांतिकारियों उसे दूर ही रहे यानि कि लाल को समझा दे कि लाल जो है वो क्रांधिकारें से दूर रहे अनिता उसे इसका डंड भोगना पड़ेगा तब ही लाल अपनी मा को बलाने आता है तो लेकक उसे समझाने का प्रयास करता है कि वह बेटिस सरकार की विरुद सरयंतर करना छोड़ द मत अखता है जो राष्ट किसी अन्य राष्ट के नागरी को इस स्वत्त्रता चना न करता है लाइंट सरकार को वर्तं में अपना योगनां देना चाता है यानि कि वह किसी भी प्रिकार से क्रान्ती कारियों को नहीं छोडेगा अपनी करांती की कि Mormon की नहीं छोडेगा जबकि लिकरकोंसे बहुत समझाता ह connect छोकी होना चाहिए तो इनकी वजह से आज हम यहां पर आजाद बैठे हुए है क्योंकि बहुत सारी लोगों ने प्रयास किया था उसके बादे एक दिन लिकक घर आता है तो अपनी पत्नी को लाल की मां से बात करते देखता है वह लाल की मां से लाल के मित्रों के विशे में पूछता है वह बतात क्या लड़ने जगड़ने गोली बंदू की बात करते हैं तो सरलता से कहती है क्यों की बाता थोड़े ही होता यानि कि से पता थोड़ी ने होता वह क्या करते है Ой यहां लाल होता है उसके दोस्ती गठाट है तो नहीं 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 अगर बात होती है तो हमें इससे क्या मतलब है ठीक है फिर अगला बारा ग्राफ है कि एक दिन चार-पांस दिन बाहर रहने के बाद लेकक घर आता है तो लाल के घर में उसे सनाटा सा दिखाए लाल का घर होता है उसे सनाटा दिखाए दिखाए देता है उसकी पत्नी उदास मुक्त से बताती है कि लाल की मा पर भेंकर विपत्ती आगी पुलिस ने उसके घर की तलाशी में पिस्टॉलें कात्रूस और कुछ पत्र ढूंड निकाले थे उन पर हत्याश शड़यन और सरकार कि दश से कोई वकेलिन की पैरवी के लिए नहीं है मुकदमा लगवक एक वरस्त तक चलता चला गया यानिकि एक दिन क्या हुआ कि जो लेकर था वह बाहर से आया तो उसने देखा है कि जो लाल की घर इसमें बहुत सारा सर्नाटा हुआ है सामानी देख से विक्त्रा पड़ है ठीक है गोलियां और कुछ पत्र मिले हैं तो और उसकी मा को वह ग्रफतार करके ले गए और उन पर मुकदमा लगाए गया सड़कारी सरकारी सड़यंतर का राज लटने का उन पर हत्या का ठीक है क्योंकि यह बेट्टे सरकार का मुकदमा था तो इस पर कोई भी पुलिस जो वकील था वो जल्ली से अक्षन लेने को त्यार नहीं हुआ और कोई उन्हें वकील नहीं मिल ला था ठीक है उसके बाद लाल की मा का घर का सामान बेच कर एक वकील को उनकी पैरवी के लिए त्यार किया और लाल और उसके साथियों को दोशी नहीं मानती थी वह समझती कि यह पुलिस की चालबाजी है वह वह उसे बचाने को निरेंतर दोड़ धूब करती रही उसका सरीर अत्यंत कमजोर हो गया था किन्तु उसके सारे प्रत्ने वेर्थ हो गए अदालत ने लाल बंगण और उसके दो साथियों को फांसी तो था अनिदस लड़कों को साथ वर्स जो सुनाई यान कि चार लोगों को और जो दस लड़के थे उन्हें साथ वर्स की कैज सुना दी यानि कि साथ वर्स की उन्हें सजा सुना दी गई ठीक है तो लेकक और उसकी मा के किये गए सारे के सारे प्रयास विफल हो गए ठीक है फिर है जब से लाल और उसके साथी पक कि जितने भी लोग करते दो लाल की मां से मिलेंश डैसे क्योंकि वह एक विद्रोही की मां थी एक दिन लेकर अपने पुस्तकाले में मोजनी मोजनी की कोई पुस्तक देख रहा था जिस पर लाल के स्टक्चे थे पुलिस सुप्रेटेंट को चितावनी को याद कर उसी मिटान ने स्वेम लिखाता क्या लिखाता किसने लाल ने वह पत्र स्वेम लिखाता क्या था देखिए पत्र में लाल ने स्वेम और अपने साथियों के साथ मृत्तु के बार मां से मिलने की बात की लाल की मां पत्र लेकर चुप चुप चाप चली जाती है कि लिकर बेचन हो जाता यान कि अन्त में उसकी जो माह होती है अपने बेटे के गम मर जाती है तो इस कहानी के मात्यम से नहीं बताए जाता है है लेकिन कुछ कहानियों के माद्यम से जो कि हमारे मस्तिक्स पे कुछ असर प्रिभाव डालें तो वह हमें च्छोटी-च्छोटी कहानियों के माद्यम से हमारी जो भुक सोती हों कि उनकी भीडियो में आप आपको पसंदाई होगी आपको समझ में आ गए होगी अच्छी लगी हो तो इसवीडियो को अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक तो चेले जुस्तो हम मिलेंगे अगली वीडियो में आपके अगले च्प्टर्स के साथ में तब तकि लिए पढ़ते रहें और अपना ख्यार लखेंगे इस वीडियो को श्रटक दीजेगा और कमेट करके बताए वीडियो आपको किसी लगी तो चले दोस्तों मिलेगा अगली वीडियो में अगली चेप्टर के साथ तब तक के लिए पढ़ते रहे हैं अपना ख्याल देखे धन्निवाद जैहिन वंद्वाद